हमारा केंद्र अमेरिका के टेनेसी में हैं। टेनेसी एक थोड़ा अलग तरह कराचे है। मेरी मकाउस्की, ये रोमेनियन तो नहीं? ठीक है। मेरी मकाउस्की की शादी हुई। और अपने हनीमून के बाद वो घर आये और उसने अपने पती को डराया कि वो खाना खुद बनाने वाली। अब माफ कीजिए, उसने कहा कि वो नए पती के लिए खाना बनाएगी। और पती काम से घर आया और उसने खाना परोसा। और उसने अपने मुँ में डाला और धीरे धीरे चबाते चबाते एक गहरे विचार में खो गया। फिर वो इस खाने के बारे में बहुत खुश थी और बोली, मुझे मेरी माँ ने सिर्फ दो चीजें पकाना से खाई हैं, मीट लोफ और एपल पाए। तो पती उसके और देखकर बोला, डालिंग, ये उनमें से क्या है। तो आपकी माताएं और आपकी दादियां अच्छी पत्नियां कैसे बनी। मुख्य रूप से ये माना जाता था कि एक आदमी के दिल का रास्ता उसके पेट से होकर जाता है। आज आपके पती ऊबरीट्स को फोन करते हैं और जो भी, क्विक फिक्स वगेरा और स्विगी जो भी हो, तो आप एक अच्छी पत्नी उस आधार पर नहीं बन सकती कि आपकी दादी माँ अच्छी पत्नी कैसे बनी थी। आप एक अच्छी पत्नी उस आधार पर नहीं बन सकती कि आपकी मा अच्छी पत्नी कैसे बनी थी स्थितियां बदल गई, उम्मीदें बदल गई है अब बात पेट की नहीं रही है कुछ लोगों के लिए अब बात दिमाग की है कुछ लोगों के लिए अब बात और नीचे चली गई हाँ तो आप वो मत कीजे मुख्य रूप से पती और पत्नी का मतलब क्या है क्यूंकि आप तयार नहीं है ज्यादातर लोग तयार नहीं इस दुनिया के बहुत कम लोग तयार है कि जीवन का सफर बिलकुल अकेले तै करें वो अपने भीतर अच्छे से व्यवस्तित हैं पूरी तरह से उन्हें कभी नहीं लगता कि उनके जीवन में कोई कमी है कि उन्हें खुद को ऐसा बना लिया है लेकिन ज्यादातर लोगों को किसी दूसरे व्यक्ति का साथ चाहिए यह तो भावनात्मक रूप से, मान्सिक रूप से इनसानों में जरूरतیں होती हैं शारीरिक जरूरते, मान्सिक जरूरते, भावनात्मक जरूरते शायद सामाजिक जरूरतें, आर्थिक जरूरतें, कई तरह की जरूरतें इन जरूरतों को पूरा करने के लिए आपको एक ऐसा इंसान चाहिए जिस पर आप निर्भर हो सकें क्यूंकि सिर्फ एक ऐसा व्यक्ति ढूनना भी बहुत मुश्किल है जिसके साथ आप अपनी हर चीज पांट सकें अपना शरीर, मन, भावनाएं, सब कुछ तो यही सोच है इसे व्यवस्तित इसलिए किया जाता है ताकि हर बार जब थोड़ा सा टकराव हो तो आप अलग न हो जाएं इसलिए थोड़ा बंधन बनाया गया ताकि बहुत आसानी से दूरिया ना आ जाएं ठीक है और कुछ नहीं सबसे बड़ी गलती मानफता ने ये की थी कि उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि शादिया स्वर्ग में तै होती है इसलिए ये इतनी उलच गई नहीं ये यहां होती है अगर आप देखें कि शादियां हम बनाते है और हम अपनी जिम्मेदारी लें तो हम इसे काम्याब बना सकते है लेकिन ये तो सुर्ग में बनी है यहां के लिए ठीक नहीं है क्योंकि ये दूसरे ग्रह की चीज़ है सब कुछ उलच जाता है क्योंकि आपको लगता है कि ये कहीं और किसी और के द्वारा बनाई जाती है अगर आप समझते हैं कि ये आपके द्वारा आपकी खोशाली के लिए आपकी जरूरतों और उदेशियों को पूरा करने के लिए बनाई जाती है तो आप इस जीवन के सफर में कम से कम टकराव और संघर्ष के साथ जा सकते हैं तब आप इसे ज्यादा समझदारी से संभालेंगे है ना और आज के युग की जरूरतों के अनुसार ना की वैसे जैसे आपकी दादी माने शादे निभाए थी आप वैसे नहीं कर सकते क्योंकि उम्मीदें और स्थितियां पूरी तरह से बदल गई है तो अगर आप किसी के साथ हैं जो आपका दोस्त है और जो आपकी जरूरत है आपको समझना चाहिए आप दोसरी विक्ति को भी जरूरत है लेकिन वो उनकी तरव से है जहां तक आपका सवाल है आपने ये रिष्टा इसलिए बनाया क्योंकि आपको इसकी बहुत ज़्यादा जरूरत है अगर आप ये समझते हैं और हमेशा आभारी हैं कि कोई और आपकी जरूरत को पूरा कर रहा है, तो आप इसे अच्छे से संभालेंगे. आप इसे दुख में नहीं बदलेंगे. लेकिन अगर आप सोचते हैं कि किसी और को मेरी जरूरत है, तो आप इसे उलजा देंगे. आप तब समझे कि आपको इसकी जरूरत है, दूसरे व्यक्ति को भी समझना होगा कि उसे जरूरत है, तब जुडाब होगा, अगर आप सोचते हैं कि आपको मेरी जरूरत है तो मैं आपका लाब उठाऊंगा, नहीं, ये आपके द्वारा किसी से खुशी निचोडने या किसी के द प्रोथ हो तो दुख बढ़ जाएंगे